अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं tasty life. आज हम बना रहे हैं peshawari namkeen Gosht, बहुत ही डिलीशियस और पेशावर की मशहूर डिश है। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं recipe की तरफ। सबसे पहले मैं एक पतीली के अंदर एक चमचा घी ले लूँगी, आप तेल भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने कुटा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया, आप यहाँ पे पिसा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। हल्का सा मैं इसे सौसे करूँगी, बस एक दो सेकंड करना है। अब इसके अंदर मैं mutton या बीफ, आप कोई सा भी Gosht ले सकते हैं। यहाँ मैंने mutton लिया है तकरीबन, तो आप देख सकते हैं अपने हिसाब के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ में मैंने एक किलो mutton ले लिया था और इसे अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी जब तक कि ये वाइट ना हो जाए। ये देखिए लहसुन अदरक के पेस्ट में ये कितना खूबसूरत सा वाइट वाइट हो चुका है हमारा, ये परफेक्टली डन हो चुका है। अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे, तकरीबन मैंने यहाँ पर ले लिए थे तीन से चार टमाटर, आप देख सकते हैं क्योंकि टमाटरों का ही मेन मिक्सचर होता है इसके अंदर। अच्छा जी, अब मैं इसके अंदर ले लूँगी एक चमचा नमक। नमक हस्ब ज़ायका है, आप इसके अंदर नमक की कमी बेशी कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे तकरीबन आधा चमचा काली मिर्चें ले ली, आधा चमचा अभी डालूँगी, आधा चमचा आखिर में। मैंने यहाँ पे तकरीबन एक गिलास पानी ले लिया था। ये देखें मैं इसे कुकर लगा के रखूँगी, जब भी मैंने एक गिलास लिया, ज़्यादा नहीं रखना। और ये हमारी गर्मियों की बहुत ही पसंदीदा डिश है क्योंकि इसके अंदर लाल मिर्चें नहीं होती हैं और काली मिर्चें होती हैं। अच्छा जी, अब हम इसे मिक्स कर कर कुकर का ढकना बंद कर देंगे। तकरीबन आप इसको पंद्रह से बीस मिनट हल्के आंच पे पका लें। वैसे तो अगर आप कुकर को तेज़ आंच पे पका रहे हैं तो ये आपका पंद्रह मिनट में भी हो जाएगा। मैं पहले इसको, ये थोड़ा सा तेज़ चलेगा, फिर उसके बाद मैं इसको स्लो फ्लेम पर पकाती रहूँगी पंद्रह से बीस मिनट तक। ये देखिए, ये आपके पंद्रह से बीस मिनट यानी कि अब ये कुकर में हो रहा है। जब ये पंद्रह से बीस मिनट हो जाएं तो आपने चूल्हा ऑफ़ कर देना है और एहतियात के साथ, जब तक कि ये ऑफ़ होके ठंडा ना हो जाए, जब तक कि आपने विसल नहीं हटानी है। ये देखें मेरा ठंडा हो गया था, अब मैं इसे खोलूँगी। एहतियात के साथ आपने खोलना है और मैं चूल्हा वापस जला लूँगी और ये इसे अच्छे से इसकी भुनाई कर लूँगी। ये देखिए मेरी बहुत अच्छे से भुनाई हो रही है इधर कि ये सारा पानी हमारा खुश्क हो जाए और तेल ऊपर आ जाए। मुझे भुनाई करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितना खूबसूरती से तेल ऊपर आ चुका है। अब मैं इसके अंदर तीन से चार हरी मिर्चें शामिल करूँगी और आधा चमचा मैं काली मिर्चों का शामिल करूँगी, क्योंकि शुरू में मैं आधा चमचा शामिल कर चुकी थी और आखिर में काली मिर्चें बहुत ही इसमें मज़े की लगती हैं। हल्का सा मैं इसे भूनूँगी तकरीबन एक दो मिनट। ये देखिए मेरे एक दो मिनट हो चुके हैं और कितना खूबसूरत सा आपका हर एक एक बोटी गली हुई है, कितना परफेक्टली है ये पेशावरी mutton. ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट recipe में मिलेंगे कोई एक और मज़ेदार सी डिश लेकर। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।